Hello everyone, welcome to learn math uniquely. आज हम सीखेंगे algebra. देखिए, अगर आपको क्वेश्चन दिया हो x plus one by x is equal to three हो तो x square plus one by x square का वैल्यू हम कैसे निकालते हैं। हम दो तरीके से वैल्यू निकालना सीखेंगे, पहला बेसिक से और सेकंड ट्रिक से। तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है हमारा, x plus one by x is equal to three और हमें निकालना है x square plus one by x square, मतलब में पावर कितना है, दो है, तो हमें दोनों तरफ इसका स्क्वायर करना होगा। तो हम स्क्वायर करते हैं x plus one by x का हमें whole square is equal to three का होल स्क्वायर करेंगे, ठीक है। मान लेते हैं x क्या है, a है, प्लस वन बाई एक्स क्या है, b है, तो हो गया ना a plus B का होल स्क्वायर। हमें पता है a plus B का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus two a b, ठीक है। उस फार्मूला पे हम बैठा देंगे। देखिए ए स्क्वायर मतलब में x का स्क्वायर, तो लिखेंगे हम x का होल स्क्वायर प्लस बी का होल स्क्वायर लिखेंगे वन बाई एक्स का whole square plus two a b होता है, तो टू गुना हमारा क्या है, x है, x बी हमारा क्या है, वन बाई एक्स है, one by x is equal to तीन का स्क्वायर नौ होता है, नौ हम यहाँ लिखेंगे। एक्स स्क्वायर है, x square plus one by x का होल स्क्वायर, वन का स्क्वायर तो वन होता है और एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर हमने लिख दिया, प्लस दो गुना एक्स गुना वन बाई एक्स है, एक्स और एक्स कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ क्या बचा, दो बचा इज इक्वल टू नौ, ठीक है। अब हम लिख सकते हैं x square plus one by x square is equal to नौ यहाँ है और दो यहाँ है, दो को हम बराबर के इधर भेजेंगे, नौ माइनस दो, माइनस का साइन इसलिए क्योंकि दो क्या है हमारा प्लस के साइन में है, इक्वल टू के इधर जाएगा तो माइनस में बदल जाएगा, नौ में से दो गया इज इक्वल टू सात, तो हमारा आंसर क्या निकला, x x square plus one by x square is equal to सात। ये हमारा आंसर हो गया, हमें यही निकालना था, x square plus one by x square, ये हमारा वैल्यू आ गया, ये हमारा बेसिक था, ठीक है। अब हम ट्रिक से कैसे सॉल्व करते हैं वो हम देखते हैं। देखिए हमें ट्रिक से सॉल्व करने के लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद होना चाहिए, ठीक है। क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट, प्लस प्लस हमारा क्या होता है, प्लस होता है, ये हमें पता है, लेकिन लेकिन इसमें हमारा प्लस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। हमने पढ़ा है प्लस माइनस हमारा माइनस होता है, लेकिन इसमें प्लस हो जाएगा, ठीक। माइनस प्लस हमारा माइनस होता है, लेकिन इसमें प्लस हो जाएगा, ठीक है। और माइनस माइनस प्लस होता है, तो हमें लेना क्या है, माइनस लेना है, ठीक है। आप हमेशा याद रखिएगा, प्लस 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 होता है तो हमें माइनस लेना है, प्लस माइनस माइनस होता है तो हमें प्लस लेना है, माइनस प्लस माइनस होता है तो हमें प्लस लेना है, और माइनस माइनस प्लस होता है तो हमें माइनस लेना है, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया है हमारा, x plus one by x, यहाँ पे प्लस का साइन है और हमें निकालना क्या है, x square plus one by x square, यहाँ भी प्लस का साइन है तो प्लस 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 होता है लेकिन हमें माइनस लेना है, ठीक है। तो ट्रिक है हमारा n square plus minus two, ठीक है। एन का मतलब हुआ जो हमारा नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, एन स्क्वायर है तो हम तीन का स्क्वायर करेंगे, तीन का स्क्वायर प्लस प्लस है तो हमें क्या लेना है, माइनस लेना है, तो हम यहाँ पर माइनस लेंगे टू, ठीक है, इज इक्वल टू तीन का स्क्वायर नौ होता है, माइनस दो इज इक्वल टू सात, ये हमारा आंसर हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। चलिए फिर हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। ये सेकंड क्वेश्चन है, यदि x plus one by x is equal to four हो तो x square plus one by x square का वैल्यू निकालना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर प्लस है और यहाँ भी साइन प्लस है, ठीक है। तो हमने अभी क्या पढ़ा, प्लस प्लस हो तो माइनस हो जाता है, ठीक है। तो हमारा ट्रिक क्या था, n square plus minus two, ठीक है। एन क्या है हमारा, चार है, तो चार का स्क्वायर हम करेंगे, चार का स्क्वायर, यहाँ पर कौन सा साइन होगा, माइनस का साइन होगा, क्योंकि प्लस प्लस है तो यहाँ पर माइनस का साइन होगा, माइनस टू, ठीक है, इज इक्वल टू चार का स्क्वायर सोलह होता है, में से दो कटाएंगे चौदह, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप पहले बेसिक से खुद से सॉल्व करिएगा, फिर आप ट्रिक से सॉल्व करिएगा, तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। video helpful lgi तो प्लीज़ एक लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल learnmathuniquely को सब्सक्राइब करें। Thank you.